उमीद करता हूँ दोस्तो आप सभी खेरत से होंगे इस वीडियो में हम बात करेंगे मुंबई इंडियन्स वर्सिस कॉलकोता नाइट राइडर्स के दर्मियान जो मैच होने आए वाला है दोस्तो डाइरेक्ट हम टीम एनलेसिस करेंगे टॉप गरांड लीग टीम के साथ साथ टॉप हेड़ टूहट टीम कैसे बनाएंगे इसके बारे में भी दोस्तो हम आपको डेटियल में जानकारी देंगे आगे बढ़ने से पहले दोनों टीम्स की सेट रंगित पर दोस्तो हम एक नज़र डालेंगे दोस्तो दोनों टीम्स ने लास्ट फाइव फाइव मैच में दो दो मैच जीते हैं बट अगर best team की बात करेंगी तो Mumbai Indians की team दोस्तो strong team है और pitch report की बात करेंगी तो ये शेक जेद stadium में खेला जाएगा जो की दोस्तो फुली batting को support करेगा यानि दोस्तो यहाँ पर अगर आपको जीतना है तो batters को ज्यादा लेना पड़ेगा वो क्या करना पड़े actual में आपको कैसे team लेना पड़ेगा वो ही दोस्तो हम यहाँ पर discuss करेंगे आप लेकिन उससे पहले में आपको बताते चलूँ कि अगर आप per day free giveaways पाना चाहते हो high deposit offers पाना चाहते हो low competition के साथ खेला चाहते हो तो आपके लिए super class application के लिंक नीचे वीडियो के description में आपको मिल जाएगे goffis के application की तो चलिए दोस्तो पहले में आपको उसका थोड़ा preview दिखाना चाहूंगा दोस्तो यह रही यह super class application यहाँ पर आपको per day free entries मिलेंगी और साती साथ दोस्तो रेफर करने पर भी आपको बहुत सारे benefits मिलेंगे लेडर बोर्ट से पैसा कमा सकते हो तो यह र 32,000 की grand league है पहले वाले पर जो पहले rank पर पहुचेगा तो उसको 3000 से भी जादा पैसा मिलेगा तो low competition है यहाँ पर आप खुद ही दोस्तो देख सकते हो बिल्कुल easy application है पैसा जीतने के लिए तो बाकि आपकी दोस्तो मर्जी प्यारे दोस्तो शुरुवात करेंगे विकट कीपर सेक्शन से तो विकट कीपर सेक्शन में कंटाउन डिकाउक, इशान केशन, दानिश्कारतिक आपको तीनों खेलते हुए नजर आ जाएंगे लेकिन मेरे प्यारे दोस्तो अगर आप हैट्वेड कहला चाती हो तो सिर्फ डिकाउक को पिलकब करना पड़ेगा, समाल लिग हैट्वेड में सिर्फ डिकाउक के साथ जाना पड़ेगा, बट ग्रान लिग की अगर बात करेंगे तो ग्रान लिग में इशान करिशन भी दोस्तो बैस रहेंगे, साधी साथ दानिश्कारतिक भी बैस रहेंगे, बट दोनों को Grand League में ही लिया जा सकता है इशान क्रिशन तभी चलता है दोस्तो जब Mumbai Indians का betting order फेल होता है ऐसा बहुत कम बार होगा pitch betting friendly होने के कारण इशान क्रिशन यहाँ पर नहीं रह सकता क्योंकि दोस्तो पहले ही जो Canton D खाग है, रोहित चर्मा है बाखे पलियर से सूरी कुमार यादव तो इसलिए इशान क्रिशन को pick up करना यहाँ गलत पहमी होगी, दानिशकार्थ को आप pick up कर सकते हो बैटिंग सेक्षन की बात करेंगे तो सूरी कुमार यादव आपको one down खेलते हुए नजर आ जाएगा Mumbai Indians की तरफ से हाला कि दोस्तो पिछले मैच में रोहित शारमा नहीं खेले थे बट इस मैच में दोस्तो आगर इनको खिलाए गया तो आपने टीम के लिए दोस्तो यह opening करेंगे और चांसेस है कि यह खेलेंगे इस मैच में इससे related कोई भी update होगी तो वो दोस्तो आपको इवरेज के हिसाब से दोस्तो बैटिंग करते हैं 30-40 पॉइंट आपको confirm करके देंगे शुबमन गिल दोस्तो में बैट्समैन है कलकता की तरफ से नितिश रेना दोस्तो एक आल्डेंडर प्लेयर है तो इन दोनों को pick up करना एक Grand League में ही best रहेगा किरन पोलार दोस्तो जरुरत पढ़ने पर बॉलिंग भी करते है तो ये भी best रहेंगे Grand League के लिए अगर आप खेलना चाहते हो तो Grand League में Captain और साथ ही साथ दोस्तो यहाँ पर आपको Morgan भी देखने को मिलेगा Morgan यहाँ पर है और Rahul Tripathi और Tripathi तो इसके साथ भी जाना आपको चाहिए तो Grand League में अगर आप 6, 11, 20 टीम के साथ खेलना चाहते हो तो एक एक टीम में जरूर सब को try कर लेना और Vice Captain की बात करेंगे Captain आप Rohit Sharma को बना सकते हो Head to Head टीम में अगर इसको खेलने का मुका मिला अगर यह नहीं खेलेगा तो फिर डीका को Captain बिल्कुल जरूर बना लेना अगर चाहते हो आप तो आप Andrew Russell को भी दोस्तो Head to Head में Captain या Vice Captain का try कर सकती हो कंटान डीका और साथी साथ दोस्तो यहाँ पर Andrew Russell इसके अलावा दोस्तो अगर यहाँ पर हम बात करेंगे नीचे वाले प्लेयर्स की एस्तिवारी है एसिंग है यह उतने एचे प्लेयर है नहीं हाला कि अगर क्रिस लिन को खिलाए गया बट दोस्तो अगर डीकाउक नहीं खिलेंगे तो फिर क्रिस लिन का खिलने का chances बनता है बट दोस्तो डीकाउक एवलेबल है इसके साथ भी हम जाएंगे नहीं Andrew Russell दोस्तो बालिंग बैटिंग कलकता की तरफ से एक main जिसे backbone कहते है दोस्तो ये एक hard hitter batsman है और balling भी करता है अभी तक दोस्तो इसने विक्टे भी ली है और साथी साथ दोस्तो बैटिंग भी किये है फिल्लिंग से दोस्तो इसने point दे है एक multi talented player Andrew Russell इसके पास muscle power भी है बालू को दोस्तो ये सिर्फ छक्कू के बागेर नहीं छोड़ता वी liar की बात करेंगे अच्छा player है दोस्तो एक average player है इसके साथ आप जा सकते हो अगर आपको credit problem हुवी तो otherwise दोस्तो इसके साथ जाने की कोई ज़ूरत नहीं है सुनील नारायन दोस्तो कभी-कभी कॉलकटा की तरफ से opening भी करते है और balling भी करेंगे बढ़ चल नहीं पाते है इसलिए ये highly risky के लिए ठीक रहेंगे कुर्णाल पांडे हर्दिक पांडे इनको आप दोस्ता ऐसे average player टीम में pick up कर सकते हो हर्दिक पांडे और शेकीबल हसन ग्रांडे में captain भी try करो तो चलेगा क्योंकि हर्दिक पांडे कभी-कभी hard hitting batting करते है 40-50 run बना लेते हैं एक दो wicket लेंगे तो बारी पढ़ सकता है टीम पर शेकीबल हसन की बात करेंगे एक well known player है दोस्तो बंगलादेश की तरफ से अगर इसको खिलाया गया तो captaincy के लिए try ज़रूर कर लेना एक टीम में अगर खिलेंगे तो बाद में इसके बारे में हम देखेंगे अर्जुन टेंडल कर फिरहाल दोस्तो इनके साथ हम जाएंगे नहीं ट्रेंट बोल्ड जस्पित भूमरा दोस्तो ये एक जोड़ी ऐसी है जो कि confirm तकरेबन wicket निकाल के आपको देगी इस ग्राउंड पर दोस्तो फास बोलोस को भी थोड़ा सा सपोर्ट मिलता है अभी तक ट्रेंट बोल्ड और जस्पित भूमरा ने एक टे बहुत सारे wicket पिक अप किये हैं तो इस बात को बिलकुल भूलना मत वारून चकरबती भी दोस्तो एक wicket टेकर गेंद बास है इस बात को भी आपको दिमाग में रखना चाहिए इसके अलावा प्रे किष्णा और राहूल चैरे दोस्तो धोनू सुपनर्स है इसलिए अगर एक्सपर्ट के हिसाब से लास्ट टाइम पर बताया गया कि यहां पर थोड़ा सा सुपनर्स को सपोर्ट मिलेगा तो हम इनके बारे में भी दोस्तो बिलकुल सोचेंगे सकता है तो यहां से कुर्णाल पंडे या फिर इसको फिलाल हम रहने देते हैं हम मुंबे इडियंस की तरफ से बैटिंगाड रही सिट्रंग लेंगे कुर्णाल पंडे को पिक अप करेंगे तो इसलिए अगर हम चाहे तो यहां पर दोस्तो नीचे वाले प्लेयर को लेंगे जी सिंग मैन पर दोस्तो इसके खिलने के चांसिस ही कम है इसलिए हम चाहे तो यहां पर दोस्तो किसी प्लेयर को थोड़ा सा ड्रॉप करेंगे शेकी बुलहसन को छोड़ के इसके खेलने के चांसिस भी कम है यह हमको no credit में मिल रहा है तो इसके बदले में यहाँ पर हमको सस्ते वाला credit player V-Layer देखने को मिलेगा यह भी दोस्तो इनिकी टीम की तरफ से है तो अब यहाँ पर no credit बजने के खारण आप चाहो तो इशान क्रिशन को ले सकते हो या दानिशकार्ति को ले सकते हो तो यह टीम एक फिलाल बैलांसर टीम है एक मज़ेदार टीम बन चुका है गराणली के लिए लेकिन यह टीम दोस्तो तभी ज़्यादा काम करेगा अगर मुंबई इंडियनस ने पहले बैटिंग की याद रखना क्योंकि दोस्तो डिका खिलेगा शुरिकुमार यादा उकरन पुलाड रही चर्मा तो यह टीम ज़्यादा ही कुछ अच्छा काम करेगा फिर जब लास्ट में इनकी बैटिंग आईगी इनके ओपनर्स नहीं चलेंगे मेरा कहने का मतलब है कि जस्तित भूमरा और ट्रंट बोल्ट पहले चार उवर डालेंगे इनके ओपनर्स को उड़ाके लेके जाएंगे फिर क्या बचा फिर बचेंगे यहां पर दानिशकार्टिक जो क्या आराम से कहलेंगे इन मॉर्गन आंडर्व ड्रसल वी लायर दोस्तों यह चार बैट्समें तकरीबन कुछ ना कुछ करेंगे तो इस दिये टीम हमारा चल पाएगा फिलहाल दोस्तों यहां से दीजी जाज़त मिलेंगे टेलिग्राम पर अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले बाई बाई बेस्ट अब लाइक